इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Welcome friends, आज हम kalonji Bharwa Masala बनाते हैं। इसके लिए ये सामग्री मैंने ली है: धनिया, सौंफ, जीरा, मंगरेल और मेथी दाना। अब हम एक पैन लेते हैं और इसे गरम करते हैं और इसमें हम पहले मेथी दाना डालेंगे। दोस्तों, एक बात हमें ध्यान रखना है कि हमें सारा भूनना जो है धीमे से मध्यम आंच पे करना है, वरना हमारे मसाले जल जाएंगे। अब मेथी दाना को सबसे पहले डालते हैं क्योंकि ये भूनने में ज़्यादा समय लेता है। मेथी दाना के गुलाबी होने पर अब हम इसमें जीरा डालेंगे। 2 मिनट जीरा डाल के चलाने के बाद अब हम उसमें मोटी सौंफ डालेंगे, उसे भी चलाएंगे और उसके बाद हम 1 मिनट बाद ही हम उसमें धनिया डाल देंगे, साबुत धनिया, और उसे चलाएंगे। अब हमें धनिया चटकने की आवाज़ आने लगेगी और अब हम उसमें मंगरेल भी डाल देंगे और सारे मसालों को धीमी आंच पर हम चलाते रहेंगे जब तक कि वो हल्के सुनहरे रंग के ना हो जाएं और मसालों के चटकने की आवाज़ तेज़ होने लगेगी। ये देखिए, हमारे मसाले सुनहरे हो गए हैं, आप इसे पास से देख सकते हैं। मसालों को एक थाली में निकालकर उन्हें ठंडा कर लेते हैं और थोड़ा ठंडा होने पर उन्हें हम मिक्सी में डालकर बारीक पीस लेंगे। देखिए, हमने मसाले को बारीक पीस लिया है। ये पाउडर आपको दिख रहा है, ये हमारा kalonji masala तैयार हो गया है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।